हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। अब हम समझ गए हैं कि हमें होम गार्डन के लिए हाइड्रोपोनिक तकनीक का उपयोग करने की आवश्यकता क्यों है। उम्मीद है आप सभी ने इस समय तक इस पर एक प्रयास करने का निर्णय ले लिया होगा। इसलिए आज हम इस तकनीक के कुछ मुख्य लाभ के बारे में बात करेंगे, जो आपके इस निर्णय का समर्थन करेंगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ मिट्टी में उगाने के मुकाबले हाइड्रोपोनिक प्रणाली से उगाने पर प्रमुख ध्यान देने योग्य लाभों को साझा करने जा रहा हूँ, जो इस सिस्टम में आपके विश्वास का निर्माण करेंगे कि यह तकनीक अच्छे और स्वस्थ पौधे उगाने के लिए वास्तव में खूब उपयोगी है। ये सब जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा और यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और मेरे आने वाले किसी भी अपलोड को मिस न करने के लिए अपने घंटी की सूचना को चालू रखें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हाइड्रोपोनिक्स की सभी तरह की परिस्थितियों में अनुकूल होने की क्षमता इसे दुनिया भर में लोकप्रिय बनाती है। इसका उपयोग साधारण रूप से घरेलू बगीचों से लेकर बड़े पैमाने पर ग्रीनहाउस के माध्यम वाले वाणिज्यिक सेटअप तक पाया जाता है। यह एंटार्क्टिक जैसे सुदूर निर्जन स्थानों और अंतरिक्ष स्टेशन पर शून्य गुरुत्वाकर्षण के तहत भी उपयुक्त पाया जाता है। दूसरे छोर पर हाइड्रोपोनिक्स कम आय वाले समाजों के लिए भी एक व्यवहार्य संस्कृति है। गैर उपयोगी सामग्री और बुनियादी पोषक तत्वों की आपूर्ति का उपयोग करने वाले बहुत ही सरल हाइड्रोपोनिक सिस्टम को अब पॉपुलर हाइड्रोपोनिक्स के रूप में जाना जाता है, जिसे अब अस्तित्व की कठोर परिस्थितियों में रहने वाले लोगों द्वारा अपनाया जा रहा है। अपनी कुछ पोषण संबंधी ज़रूरत पूरा करने के लिए हाइड्रोपोनिक संस्कृति के माध्यम के रूप में वे इसे अपना रहे हैं। हाइड्रोपोनिक्स भविष्य में भोजन की कमी को पूरा करने का जवाब हो सकता है। हाइड्रोपोनिक माध्यम में से आप टमाटर, मिर्च, सलाद, जड़ी बूटियों जैसे कुछ सबसे अधिक पौष्टिक सब्ज़ियाँ उगा सकते हैं और अपने आहार के लिए स्वस्थ उत्पाद प्राप्त कर सकते हैं। हाइड्रोपोनिक्स सभी वर्गों में लोकप्रिय हो गया है, क्योंकि लोग इसमें कई प्रकार के लाभ देखते हैं, जैसे कि खरपतवार मुक्त फ़सल उगाना, कीटों और बीमारियों पर बेहतर नियंत्रण, अत्यधिक पौष्टिक और सुरक्षित सब्जी और फसलों की उच्च पैदावार प्राप्त करना, साथ ही इसमें कम से कम पर्यावरणीय नुकसान है, अर्थात अधिक कुशल तरीकों से पानी का उपयोग, जहरीले कीटनाशकों पर कम निर्भरता, स्वाद और पोषण दोनों में उत्पादों का बेहतर गुणवत्ता और कम से कम परिवहन की आवश्यकता उनमें से कुछ उदाहरण हैं। इस मामले में यह आपके और पर्यावरण के लिए एक जीत की स्थिति है, क्योंकि यह शहरी क्षेत्र की खाली पड़ी बेकार जगहों में भी, भी आसानी से विकसित किया जा सकता है। यदि हम इसकी तुलना पारंपरिक खेती से करते हैं तो मिट्टी आधारित खेती के ऊपर हाइड्रोपोनिक्स के कुछ स्पष्ट लाभ शामिल है, जिनमें से मुख्य इस प्रकार से है। इसमें कोई मिट्टी की आवश्यकता नहीं है। आप इसे पानी या निष्क्रिय मीडिया में उगा सकते हैं, इसलिए आपको पौधों के विकास के लिए अच्छी उपजाऊ मिट्टी की आवश्यकता नहीं है। मिट्टी के प्रकार और संरचना की भी चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जल धारण क्षमता या खराब जल निकासी भी कोई मुद्दा नहीं है। जुताई और जमीन की तैयारी के लिए उपयोग में आने वाली भारी मशीनरी को भी हटा दिया गया है। इसमें कम श्रम की आवश्यकता होती है, क्योंकि यहाँ कोई मिट्टी नहीं है, कोई खरपतवार नहीं होगी, कोई संघनन नहीं होगा, इसलिए जुताई, गुड़ाई, मिट्टी पलटना, पानी और अन्य पारंपरिक प्रक्रिया के लिए जो श्रम की आवश्यकता होती है, जो काफी हद तक समाप्त हो जाती है। नतीजतन आपके सब्जी उगाने के लिए सबसे आवश्यक बागवानी उपकरण समाप्त हो जाएँगे, जैसे कि खुरपी, कल्टीवेटर, कुदाल, फावड़े, गार्डन कार्ट, पावर टिलर आदि की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी। अब आप पौधे कहीं पे भी उगा सकते हैं, क्योंकि अच्छी फसल उपज के लिए उपजाऊ भूमि कोई सीमित कारक नहीं है। इसका मतलब यह है कि जहां उपयुक्त मिट्टी नहीं है, वहां पे भी फसल उगाई जा सकती है। पहाड़ों में पाए जाने वाले चट्टानी इलाके या रेगिस्तान जैसे दूरस्थ बंजर भूमि में फसल उगाना संभव है। यहाँ तक कि जहाँ मिट्टी रोग से दूषित है या नमक की उच्च सांद्रता वाली है, वहां पर भी फसल आप उगा सकते हैं। बंद कमरों में भी पौधे उगाना संभव है। पारंपरिक बगीचों से विपरीत, जिन्हें पौधे उगाने के लिए बाहरी जगह और सूरज की रोशनी की आवश्यकता होती है, हम कृत्रिम प्रकाश की मदद से हाइड्रोपोनिक सिस्टम को आसानी से छत पर, बालकनी में या बंद कमरे के अंदर भी कई कमरों घर में शामिल कर सकते हैं, चाहे उनका स्थान या आकार कुछ भी हो। मिट्टी से संबंधित रोग और कीड़ों पर बेहतर नियंत्रण।
मिट्टी के न होने से कीटों को पनपने का कोई स्थान नहीं मिलता है। फिर भी संक्रमण यदि किसी तरह शुरू हो जाता है तो उसे आसानी से दूर किया जा सकता है। साथ ही मिट्टी जनित पौधों के रोग भी क्लोज लूप वाली सिस्टम में आसानी से समाप्त हो जाते हैं, जहाँ सिस्टम को पूरी तरह से एक रोगनाशक के साथ भरा जा सकता है। दो फसलों के बीच माध्यम का निर्जीवीकरण बहुत आसानी से किया जा सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप कीट और रोग की समस्याएँ न्यूनतम होती है। पौधों की वृद्धि पर अधिक से अधिक नियंत्रण। पौधों को पोषण निरंतर, समरूप और स्थिर तरीके से हो रहा है, जिसे आवश्यक स्तरों पर आसानी से नियंत्रित भी किया जा सकता है। साथ ही विकास के विभिन्न चरणों में विशेष फसलों की जरूरतों के लिए विशेष फॉर्मुलेशन विकसित किए जा सकते हैं, जो पौधों की वृद्धि को अधिकतम करने में मदद करेंगे। इसमें पौधों की अति घनिष्ठ बुआई संभव है। मिट्टी में पौधे उगाने के लिए कठोर दिशा निर्देशकों का पालन करना पड़ता है, ताकि प्रत्येक पौधे को पानी और पोषक तत्वों के लिए मिट्टी की कुछ हद तक सीमित आपूर्ति तक पहुँचने का समान अवसर मिल सके। हाइड्रोपोनिक्स प्रणालियों में पौधे के जड़ क्षेत्र में एक सघन पोषक तत्वों का घोल देना संभव है। इसलिए पौधों की वृद्धि पानी या पोषक तत्वों की उपलब्धता से सीमित नहीं है, बल्कि केवल उपलब्ध प्रकाश की मात्रा से है। इसलिए पौधों के पोषण के लिए जड़ स्थान के लिए प्रतिस्पर्धा किए बिना एक साथ उगाया जा सकता है। इसके परिणाम स्वरूप प्रति इकाई क्षेत्र में ज्यादा से ज्यादा पौधों का समन्वित किया जा सकता है। पौधों की तेज विकास दर। हाइड्रोपोनिक सिस्टम के पौधे आमतौर पर तेजी से बढ़ने वाले और अधिक उपज देने वाले होते हैं। यह पोषक तत्वों के घोल में बढ़े हुए ऑक्सीजन के स्तर और सावधानीपूर्वक नियंत्रित पर्यावरणीय कारकों के कारण होने की संभावना है, जो जड़ के विकास को प्रोत्साहित करेगा और पौधों की पोषक तत्वों को ग्रहण करने की मात्राओं को बढ़ाएगा। ये श्रेष्ठ स्थितियाँ पोषण या पानी के तनाव को कम करती है और इसके परिणाम स्वरूप पौधे अधिक जल्दी परिपक्व होते हैं और भरपूर फसल देते हैं। पौधों की उत्पादकता में वृद्धि। हाइड्रोपोनिक तरीके में आसानी से और सटीक रूप से कई पौधों के पर्यावरण और बागवानी के आवश्यकता को नियंत्रित करने की क्षमता के कारण पैदावार सामान्य रूप से मिट्टी की खेती से कम से कम 20 प्रतिशत अधिक अधिक होती है, यदि आप एक अच्छी तरह से अनुभवी मिट्टी के उत्पादक नहीं हैं।
अधिकतम कुल उत्पादन। यह प्रति इकाई क्षेत्र में पौधों की उच्च घनत्व और अच्छे पर्यावरण और पोषण नियंत्रण के कारण संभव है, जिसके परिणाम स्वरूप पौधों की अच्छी वृद्धि होती है और दोनों परिणामों के संयोजन से प्रति यूनिट क्षेत्र में बहुत ही अधिक उपज होती है, जो चार से बीस गुना के बीच हो सकती है, जो विषम परिस्थितियों और महँगे भूमि क्षेत्रों में इस प्रणाली को आर्थिक रूप से व्यवहार्य बनाती है। कमर दर्द से मुक्ति। हाइड्रोपोनिक सिस्टम में उगाए जाने वाले पौधे आमतौर पर काउंटर, बेंच, टेबल आदि पर उगाए जाते हैं या वर्टिकल प्लांट टावरों का उपयोग भी करते हैं, जो अधिकांश उत्पादकों के लिए उन्हें कमर की ऊंचाई से ऊपर रख पाते हैं। इस ऊंचाई पर परिपक्व पौधों को लगाना और काटना आसान होता है, क्योंकि पौधों तक पहुँचने के लिए नीचे झुकने या घुटने टेकने की आवश्यकता नहीं होती है। सामान्य मिट्टी के बगीचों की तरह आवश्यकता के अनुसार निराई और गुड़ाई के लिए भी झुकना नहीं पड़ता है। यह सीमित गतिशीलता या शारीरिक बीमारियों वाले उत्पादकों के लिए एक महत्वपूर्ण लाभ है, जो उन्हें जमीनी स्तर पर बागवानी से रोकता है। पानी की कम खपत। भले ही हाइड्रोपोनिक सिस्टम मुख्य रूप से पौधों को उगाने के लिए पानी पर निर्भर करते हैं, वास्तव में वे जमीन में उगाए गए पौधों की तुलना में 80 से 90 टका कम पानी उपयोग करते हैं। पारंपरिक बागवानी में पर्याप्त नमी को जड़ क्षेत्र तक पहुँचाने के लिए मिट्टी में बड़ी मात्रा में पानी दिया जाता है। मिट्टी के माध्यम से चलते समय पानी या तो बाष्पित हो जाता है या तो मिट्टी की गहराई तक चला जाता है और खो जाता है। इसका केवल कुछ प्रतिशत ही जड़ों तक पहुँचता है, जबकि हाइड्रोपोनिक्स में पानी तुरंत जड़ों तक पहुँच जाता है। बाष्पीकरण में बहुत ही थोड़ा खो जाता है और व्यवहारिक रूप से मिट्टी में गहरे जले चले जाने का कोई नुकसान नहीं होता है और इसकी वजह से पानी की खपत काफी कम हो जाती है। मिट्टी में कम प्रदूषण का फैलना। हाइड्रोपोनिक प्रणाली में जल और पोषक तत्वों का संरक्षण सभी प्रणालियों की एक विशेषता है, क्योंकि इसमें पौधों को प्लास्टिक ट्रे में उगाया जाता है, इसलिए मूल्यवान रसायनों को मिट्टी में खोने की संभावना नहीं है। इससे भूमि और नदियों के प्रदूषण में भी कमी आ सकती है। कई प्रणालियों में पोषक तत्वों के घोल को अनुपयोगी और त्यागने से पहले कई बार पुनर्विस्तरण किया जाता है, जिससे जल उपयोग दक्षता में भी सुधार होता है। फसलों की बेहतर गुणवत्ता। हाइड्रोपोनिक प्रणाली में जड़ क्षेत्र में पोषक तत्वों की आपूर्ति के संयोजन को बदलने और नियंत्रित करने के लचीलेपन के साथ और पौधों की वृद्धि के लिए अनुकूल पर्यावरणीय परिस्थितियों को बनाए रखने से पौधों को अपनी पूर्ण आनुवंशिक क्षमता तक पहुँचने में मदद मिलती है, जिसके परिणाम स्वरूप उच्चतम गुणवत्ता वाले फल मिलते हैं। साथ में सिंचाई व्यवस्था के स्वचालन के साथ पानी को पौधों की वृद्धि के विशिष्ट चरणों के अनुरूप नियंत्रित किया जा सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप फल भंडारण योग्य और मजबूत होता है, जो लंबे समय तक भंडारण के दौरान कम संकोचन होते हैं और अच्छे बाजार के अनुरूप उत्पादन मिल पाता है। उर्वरक का कुशल उपयोग। मिट्टी मिट्टी की खेती की तरह लीचिंग द्वारा या अनुपलब्ध रूप में बंद होने के कारण पोषक तत्वों का कोई नुकसान नहीं होता है। सभी पोषक तत्वों को समान रूप से जड़ क्षेत्र की तरफ लाया जाता है और वो जड़ों को आसानी से उपलब्ध होते हैं। परिणाम स्वरूप जड़ से परे पोषक तत्वों की कोई हानि नहीं होती है। इस वजह से पोषक तत्वों की कम सांद्रता का उपयोग भी किया जा सकता है। इसके अलावा पोषक तत्वों के घोल के पीएच को पोषक तत्वों के महत्तम उपयोग हेतु नियंत्रित भी किया जा सकता है। प्रत्यारोपण के दौरान कम नुकसान। जड़ों को अच्छे से काम करने के लिए रूट हेयर की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए अलग-अलग स्थान पर शिफ्ट करने के समय जीवित रहने के लिए जड़ों को केवल गीली स्थिति बनाए रखने की आवश्यकता होती है। इस नुकसान को ग्रो क्यूब के उपयोग से और भी कम किया जा सकता है। क्यूब में जड़ों को बनाए रखने से हाइड्रोपोनिक प्रणाली में प्रत्यारोपण के बाद जड़ें तुरंत विकास करना शुरू कर देती है और कम से कम नुकसान होता है। फसल की साल भर लंबी मौसम, सर्द सर्दियों के तापमान और कम दिन की लंबाई के साथ ठंडी जलवायु पौधों की वृद्धि को रोकती है। ग्रीनहाउस प्रकार के संचालन के साथ प्रकाश, तापमान, आर्द्रता और हवा की संरचना को साल भर पौधे के अनुकूल बढ़ती स्थिति बनाए के, रखने के लिए हेरफेर किया जा सकता है। ग्रीनहाउस में फसल की लंबी अवधि के कारण भारी मिट्टी की वृद्धि की तुलना में वार्षिक पैदावार दो या तीन गुना अधिक हो सकती है। कम कीट और कम कीटनाशकों का उपयोग। अधिकांश हाइड्रोपोनिक सिस्टम रक्षित खेती के साथ होते हैं, जहां कीट उतने प्रभावी नहीं है और उनके प्रवेश द्वार नियंत्रित है। कीड़ों के लिए सिस्टम में घुसपैठ करना और पौधों पर हमला करना अधिक चुनौतीपूर्ण होता है। इसके अलावा कम कीट समस्याओं का मतलब कीटनाशकों की बहुत कम या कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। जानवरों से कम परेशानी। भोजन की तलाश में बाहर कई पौधों को परेशान करने वाले जानवर जैसे कि खरगोश, हिरन, पक्षी, चूहे तथा अन्य छोटे जीवों द्वारा आपके इंडोर हाइड्रोपोनिक बगीचे में घुस जाने की चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपके घर में उनका प्रवेश शायद ही कभी होगा, लेकिन यदि इनमें से कोई आपके इंडोर बगीचे में आ भी जाता है तो आप उसको पिंजरे में फंसाकर आसानी से बाहर भी कर सकते हैं।
स्वच्छ और स्वास्थ्यप्रद उत्पादन। इसमें कोई मिट्टी या गंदगी मौजूद नहीं है, इसलिए मिट्टी और उसके घटकों से कोई हाथ गंदा नहीं होने वाला है। यह बागवानी की एक बहुत ही साफ सुथरी विधि है। यहाँ तक कि उत्पाद भी स्वच्छ है, जिनमें कोई जैविक रोग और जीव मौजूद नहीं होते हैं। हाइड्रोपोनिक्स के केवल फायदे देखना बहुत ही आसान है, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि कुछ विशिष्ट बाधाएँ भी मौजूद है। किसी भी चीज की तरह बाद में आश्चर्य से बचने के लिए इन कमियों को समझना भी आवश्यक है। आगे हम देखेंगे हाइड्रोपोनिक्स से कुछ ध्यान देने योग्य महत्वपूर्ण नुकसान की जानकारी को। इसमें सबसे पहले आता है महँगा सेटअप। मिट्टी की खेती की तुलना में प्रारंभिक लागत अधिक हो सकती है। महँगे निष्क्रिय मीडिया से भरे विशिष्ट प्लास्टिक कंटेनरों की आवश्यकता और उसके सपोर्ट के लिए लगने वाले धातु के फ्रेम के कारण प्रति एकड़ निर्माण लागत काफी अधिक है और सिस्टम को संचालित करने के लिए पंप और बिजली के साथ विशिष्ट जल प्रणाली की भी आवश्यकता होती है, जो उसकी प्रारंभिक कीमत को, लागत को काफी ऊपर ले जाता है। यह सिस्टम पावर फेल के प्रति संवेदनशील है। निष्क्रिय और सक्रिय दोनों हाइड्रोपोनिक सिस्टम बिजली पर निर्भर करते हैं, ताकि इसके संचालन के लिए विभिन्न घटक जैसे कि ग्रोलाइट्स, वाटर पंप, एरेटर, पंखे आदि को बिजली दी जा सके। कोई भी बिजली की विफलता पूरे सिस्टम को प्रभावित करेगी। अगर इस पर किसी का ध्यान नहीं जाता है और उत्पादक समय पर बिजली ब्रेकअप की व्यवस्था करने में विफल रहता है, तो बिजली का नुकसान पौधों के लिए हानिकारक हो सकता है और यहाँ तक कि कुछ ही घंटों में पूरी फसल का नुकसान भी हो सकता है। यह सिस्टम में निरंतर निगरानी और उच्च रखरखाव की आवश्यकता रहती है। हाइड्रोपोनिक्स को पारंपरिक रूप से बढ़ते पौधों की तुलना में उच्च स्तर की निगरानी और सूक्ष्म प्रबंधन की आवश्यकता होती है। सावधानीपूर्वक पौधों की बढ़वार के लिए नियंत्रित पर्यावरण को बनाए रखने के लिए रोशनी, तापमान और पोषक तत्व घोल के कई पहलू जैसे कि पीएच और विद्युत चालकता जैसे सभी सिस्टम घटकों पर निरंतर सतर्कतापूर्वक निगरानी की आवश्यकता होती है। पोषक तत्वों के घोल को भी नियमित रूप से आपूर्ति करने की या बदलने की आवश्यकता रहती है और क्षार को जमने से और चौकअप को रोकने के लिए सिस्टम के पुर्जों को अक्सर साफ किया जाता है। जल आधारित सूक्ष्म जीवों का नुकसान।
क्योंकि हाइड्रोपोनिकली उगाए गए पौधे मिट्टी की बजाय पानी में उगाए जाते हैं, इसलिए जल जनित रोगों की संभावना काफी अधिक होती है। सिस्टम के माध्यम से लगातार पानी के प्रवाह के साथ संक्रमण पूरे सिस्टम में तेजी से फैल जाता है, जिससे पौधों का पूरा समूह प्रभावित हो सकता है और गंभीर मामलों में एक जल जनित रोग हाइड्रोपोनिक प्रणाली में सभी पौधों को कुछ ही घंटों के भीतर मार सकता है। वातावरण संबंधित समस्याएँ पौधे को जल्दी प्रभावित करती है। मिट्टी एक बफर के रूप में कार्य करती है और अत्यधिक तापमान परिवर्तन से जड़ों की रक्षा करती है। बीमारियों और कीटों के हमले को भी वो धीमा करती है और नियमित रूप से पोषक तत्वों को छोड़ती है या तो अवशोषित करती है। बफर के रूप में कार्य करने के लिए मिट्टी के बिना हाइड्रोपोनिक सिस्टम में उगाए गए पौधे अविश्वसनीय रूप से तेजी से प्रतिक्रिया करते हैं। हाइड्रोपोनिक प्रणाली तापमान के अधिक बदलाव, पोषक तत्वों की कमी और रोग जैसी समस्याओं के प्रति नकारात्मक प्रक्रिया करते हैं। उत्पादक को प्रतिदिन पौधों का निरीक्षण करना चाहिए। यदि इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो यह फसल को गंभीर रूप से बहुत जल्दी नुकसान पहुंचाएगा। अतिरिक्त ज्ञान की आवश्यकता। हाइड्रोपोनिक तरीके से उगाने के लिए बुनियादी ज्ञान, जैसे कि पौधे कैसे बढ़ते हैं और बागवानी के लिए सामान्य रूप से किए जाने वाले कामों के अभ्यास की आवश्यकता पारंपरिक उद्यान के समान ही होती है। इसके उपरांत पोषण के सिद्धांत और रसायन विज्ञान के ज्ञान भी महत्वपूर्ण है, इसलिए प्रशिक्षित कर्मियों का ही हाइड्रोपोनिक प्रणाली का संचालन करना जरूरी होता है। इन सभी बाधाओं को देखते हुए सवाल उठता है कि क्या हमें वास्तव में घर पर हाइड्रोपोनिक का प्रयास करना चाहिए? मैं कहूँगा हाँ, बिल्कुल करना चाहिए। मिट्टी के उपयोग के बिना घर पर स्वस्थ पौधे उगाने का प्रयास करने के लिए हाइड्रोपोनिक्स एक शानदार तरीका है। हालाँकि ऐसा लग सकता है यह जटिल और शुरू में महँगा है, पर हमें इसके अधिकांश फायदे वाले हिस्से को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। स्वच्छ और पौष्टिक भोजन के साथ प्रति इकाई क्षेत्र में महत्तम उत्पादन, कम से कम कीटनाशकों के उपयोग और विपरीत परिस्थितियों में सफलता और शहरी क्षेत्र में इसके विकास की क्षमता कम से कम कार्बन फुटप्रिंट के साथ उत्पाद की ताजगी बनाए रखने में मदद करता है। ये सारे लाभ हाइड्रोपोनिक तरीके से पौधे उगाने के लिए अधिक सटीक प्रक्रियाओं का पालन करने के सामने कई अधिक है। इन सभी लाभों के साथ हमें यह सोचना चाहिए कि हाइड्रोपोनिकली गार्डन क्यों नहीं। हमें जरूरत है केवल रास्ते में आने वाली बाधाओं पर लगातार नजर रखने की। इसके लिए कई छोटी घरेलू इकाइयों को आपकी गलतियों को कम करने के लिए डिजाइन किया गया है। अब पोषक तत्व बाजार में आसानी से उपलब्ध है, इसलिए आपको उन्हें केवल पानी में स्पष्ट रूप से बताई गई निर्धारित मात्रा में मिलाना है।
यदि आप अधिक चुनौतियों की इच्छा रखते हैं तो आप मूलभूत उर्वरक से अपने पोषक तत्व प्राप्त कर सकते हैं। यह एक बहुत ही संतोषजनक हॉबी है, जो बेहतर स्वाद और पोषण से भरपूर स्वस्थ सब्जियों का उत्पादन करके आपको उत्साह को भी बढ़ाती रहेगी। हाइड्रोपोनिक प्रणाली में पोषक तत्व की मूलभूत जरूरियात और महत्व को जानने के बाद अब पौधों की वृद्धि के लिए पोषक तत्वों के रोल को समझना जरूरी है। इसलिए मैं आपको पौधों की वृद्धि पर पोषक तत्वों की उपयोगिता और पौधों के विकास पर उसके प्रभाव के बारे में विस्तार से जानकारी देने जा रहा हूँ। यह सब मैं वीडियो श्रृंखला के आगे के भाग में लेकर आ रहा हूँ। सो कहीं जाइएगा नहीं, जुड़े रहिएगा और यदि अभी अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Happy growing.